अगर आपको कहानी, कवता और एखा चित्रों जैसे लगते अंश एक दूसरे में गुन्थे हुए पसंद है तो ये किताब आपके लिए है परसाई रचनावली प्रेम चंद के फटे जूते प्रेम चंद का एक चित्र मेरे सामने है, पत्नी के साथ फोटो खेचा रहा है सर पर किसी मोटे कपड़े की टोपी, कुर्ता और धोती पहने है कनपटी चिपकी है, गालों की हडियां उभर आई है पर घनी मुझे चेहरे को भरा भरा बतलाती है पाउं में केंवस के जूते है, जिनके बंद बेतर तीब बंधी है लापरवाही से उप्योग करने पर बंद के सिरों पर की लोहे की पत्री निकल जाती है और छेदों में बंद डालने में परिशानी होती है तब बंद कैसे भी कसलिये जाते है दाइने पाउं का जूतर ठीक है मगर बाएं जूते में बड़ा छेद हो गया है जिसमें से उंगली बहार निकल आई है मेरी दृष्टी इस जूते पर अटक गई है सोचता हूँ फोटो खिचाने की अगर ये पोशाक है तो पहनने की कैसी होगी नहीं इस आदमी की अलग-अलग पोशाके नहीं होगी इसमें पोशाकें बदलने का गुर्ण नहीं है ये जैसा है वैसा ही फोटो में खिच जाता है मैं चेहरे की तरफ देखता हूँ क्या तुम्हें मालूम है मेरे साहतिक पुर्खे कि तुम्हारा जूता फट गया है और उंगली बाहर दिख रही है क्या तुम्हें इसका जरा भी एहसास नहीं है जरा लज्जा, संकोच या जेप नहीं है क्या तुम इतना भी नहीं जानते कि धोती को थोड़ा नीचे खीच लेने से उंगली ठक सकती है मगर फिर भी तुम्हारे चेहरे पर बड़ी बेपरवाही बड़ा विश्वास है फोटोग्राफर ने जब रेडी प्लीज कहा होगा तब प्रमपरा की अनुसार तुमने मुस्कान लाने की कोशिश की होगी दर्द के गहरे कुए के तल में कहीं पड़ी मुस्कान को धीरे धीरे खीच कर उपर निकाल रहे होंगी के बीच में ही क्लिक करके फोटोग्राफर ने थेंक्यू कह दिया होगा विचित्र है ये अधूरी मुस्कान ये मुस्कान नहीं है इसमें उपहास है व्यंग है ये कैसा आदमी है जो खुद तो फटे जूते पहने फोटो खिचवा रहा है पर किसी पर हस भी रहा है फोटो ही खिचवाना था तो ठीक जूते पहन लेते ये ना खिचवाते फोटो ना खिचवाने से क्या बिगड़ता था शायद पत्नी का आग्रे रहा हो और तुम अच्छा चल भाई कहकर बैठ गए मगर ये कितनी बड़ी ट्रेजडी है कि आदमी के पास फोटो खिचवाने को भी जूता ना हो मैं तुम्हारी ये फोटो देखते देखते तुम्हारे कलेश को अपने भीतर महसूस करके जैसे रो पढ़ना चाहता हूँ मगर तुम्हारी आँखों का ये तीखा दर्द भरा व्यंग मुझे एक दम रोक देता है तुम फोटो का महत्व नहीं समझते समझते होते तो किसी से फोटो खिचवाने के लिए जूते मांग लेते लोग तो मांगे के कोट से वर दिखाई करते है और मांगे की मोटर से बरात निकावते है फोटो खिचवाने के लिए तो बीवी तक मांग ली जाती है तुमसे जूते ही मांगते नहीं बने तुम फोटो का महत्व नहीं जानते लोग तो इतर चुपड कर फोटो खिचवाते हैं जिससे फोटो में खुश्बू आ जाए गंदे से गंदे आदमी की फोटो भी खुश्बू देती है टोपी आठाने में मिल जाती है और जूते उस जमाने में भी पांच रुपए से कम में क्या मिलते होंगे जूता हमेशन टोपी से कीमती रहा है अब तो जूते की कीमत और बढ़ गई और एक जूते पर पचीसो टोपी अन्युचावर होती है तुम भी जूते और टोपी के अनुपातिक मूले के मारे हुए थे ये विडंबना मुझे इतनी तीवरता से पहले कभी नहीं जुबी जितनी आज जुब रही है जब मैं तुम्हारा फटा जूता देख रहा हूँ तुम महान कथाकार, उपन्यास, सम्राट, युग परवर्तक, जाने क्या-क्या कहलाते थे मगर फोटो में भी तुम्हारा जूता फटा हुआ है मेरा जूता भी कोई अच्छा नहीं है यो उपर से अच्छा दिखता है उंगली बाहर नहीं निकलती पर अंगूठे के नीचे तला फट गया है अंगूठा जमीन से घिसता है और पैनी गिट्टी पर कभी रगड़ खाकर लहुलुहान भी हो जाता है पूरा तला गिर जाएगा, पूरा पंजा छिल जाएगा मगर उंगली बाहर नहीं दिखेगी तुम्हारी उंगली दिखती है, पर पाउं सुरक्षित है मेरी उंगली ढकी है, पर पंजा नीचे घिस रहा है तुम परदे का महत्व नहीं जानते हम परदे पर कुर्बान हो रही है तुम फटा जूता पहने, बड़े ठाट में हो मैं ऐसे नहीं पहन सकता फोटो तो जिंदगी भर इस तरह नहीं खिचवाओ, चाहे कोई जीवनी बिना फोटो के ही छाप दे तुम्हारी ये व्यंग मुस्कान मेरे हौसले पस्त कर देती है क्या मतलब है इसका, कौनसी है ये मुस्कान क्या होरी का गौदान हो गया क्या पूस की राप में सुवर हलकों का खेट जर गए क्या सुजान भगत का लड़का मर गया क्यूंकि डाक्टर क्लब छोड़कर नहीं आ सकते नहीं, मुझे लगता है माधो औरत के कफन के चंदे की शराप पी गया वही मुस्कान मालूम होती है मैं तुम्हारा जूता फिर देखता हूँ कैसे फट गया ये मेरी जन्ता के लेखक क्या बहुत चक्कर काटते रहे क्या बनिये के तगादे से बचने के लिए मील दो मील का चक्कर लगाकर घर लोटते रहे चक्कर लगाने से जूता फटता नहीं है घिस जाता है कुम्बन दास का जूता भी फतेपुर सीकरी जाने आने में घिस गया था उसे बड़ा पच्चतावा हुआ उसने कहा आवत जात पनहया घिस गई बिसर गयो हर नाव चलने से जूता घिसता है फटता नहीं तुम्हारा जूता कैसे फट गया मुझे लगता है तुम किसी सक्त चीज को ठोकर मारते रहे हो कोई चीज जो पर्त दरपर्त सदियों से जमती गई है उसे शायर तुमने ठोकर मार मार कर अपना जूता फार लिया कोई टीला जो रस्ते पर खड़ा हो गया उस पर तुमने अपना जूता अजमाए तुम उससे बचा कर उसके बगल से भी तो निकल सकते थे कीलों से समझोता भी हो जाता है सभी नदिया पहाड थोड़े फोड़ती है कई रस्ता बदल कर घूम कर भी तो चली जाती है तुम समझोता नहीं कर सके क्या तुम्हारी भी वही कमजोरी थी जो होरी को लेडूबी वही नेमधरम वाली कमजोरी नेमधरम उसकी भी जबजीर थी बगर तुम जिस तरह मुस्कुरा रहे हो लगता है के शायद नेमधरम तुम्हारा बंधन नहीं था तुम्हारी मुक्ती थी तुम्हारी पाउं की उंगली मुझे संकेत करती सी लगती है जिसे तुम घ्रिनत समझते हो उसकी तरफ हाथ की नहीं पाउं की उंगली से इशारा करते हो तुम क्या उसकी तरफ इशारा कर रहे हो जिसे ठोकर मारते मारते तुमने जूता फाड लिया मैं समझता हूँ तुम्हारी उंगली का इशारा भी समझता हूँ और ये व्यंग भरी मुस्कान भी समझता हूँ तुम मुझ पर या हम पर सभी पर हस रहे हो उन पर जो उंगली छिपाए और तलुआ घिसाए चल रहे है उन पर जो टीले को बरकरार बाजू से निकल रहे हैं तुम कह रहे हो मैंने तो ठोकर मार मार कर जूता फाड लिया उंगली बाहर निकल आई पर पाउं बच रहा है मैं चलता रहा मगर तुम उंगली को ढांकने की चिंता में तलवे का नाश कर रहे हो तुम कैसे चलोगे मैं समझता हूं मैं तुम्हारे फटे जूते की बात समझता हूं उंगली का इशारा समझता हूं तुम्हारी व्यंग मुस्कान समझता हूं